धन्य हो सरकार, लास्ट डेट जो कि आज जा चुकी है उसके बाद ये रिजोल्यूशन दे रहे हैं। पूरा हिंदुस्तान, पूरे व्यापारी वर्ग जो QRMP scheme में था पिछले 10 दिन से परेशान हो रखा था, आज ड्यू डेट पे इन्होंने ये अपडेट दी है। जी हाँ, लास्ट डेट पे इन्होंने अपडेट दी है। गलती करने वाले कर चुके होंगे, जिसकी रिक्वायरमेंट इंस्टेंटली थी वो ड्यू डेट पे इन्होंने अपडेट दी है। अब दी है इन्होंने, तो देखते हैं दोस्तों क्या है वो update. Updates in form GSTR 1, GSTR 3B and matching offline tool for taxpayer in QRMP scheme. आपकी बहुत सारे इश्यूज थे जो इस पर्टिकुलर अपडेट से रिजोल्व भी होंगे, लेकिन ये लास्ट डेट पे है। With effect from 1 January 21, all taxpayer with aggregate turnover up to 5 crore have been given an option to file their form GSTR 1 statement and GSTR 3B return on quarterly basis. हम सबको पता है 1 जनवरी 2021 से अगर आपका टर्नओवर 5 करोड़ से कम था प्रीवियस फाइनेंशियल ईयर में तो आप GSTR 1 और 3B quarterly basis पे भर सकते थे। आपको पता था कि IFM में आपने जनवरी और फरवरी में आपके B2B invoices दिखा दिए थे और बाकी के जो रिमेनिंग इनवॉइस थे वो हमें GSTR 1 मंथ 3 जो कि मार्च में हमें सेलेक्ट करना था उसमें दिखाना था कि IIFM में जो जैन और फेब में बिल दिखा दिए थे, अब बाकी के बिल आपको मार्च में जब आप GSTR 1 भर रहे हो तब आपको दिखाने थे। नीचे उन्होंने लिखा है the salient points relating to filing of GSTR 1 statement and auto population of liability in form GSTR 3B for tax payer under QRMP scheme for the quarter January March 2021 are summarise below. तो GSTR 1 statement जो आप भरने जा रहे हो और जो GSTR 3B में ऑटोमेटिकली आपकी लायबिलिटी ऑटो पॉपुलेट हो रही थी जनवरी से लेकर मार्च 2021 में कैसे होने वाली है, उसकी इन्होंने नीचे समराइज फॉर्म दे रखा है। Before filing form GSTR 1 tax payer में नोट the following. ये बोल रहे हैं कि GSTR 1, जी हाँ, जनवरी से मार्च की जो आप मंथ मार्च 3 है उसकी GSTR 1 भरोगे उससे पहले आपको ये चीज़ ध्यान देनी है। जबकि आज इसकी ड्यू डेट और ड्यू डेट पे हमें ये बता रहे हैं कि ये आपको ये रिटर्न भरने से पहले इस चीज़ का ध्यान देना है। ये चीज़ आज से 15 दिन पहले, एक महीने पहले आ जानी चाहिए थी, लेकिन आज जगी है सरकार। जी हाँ, मैं बहुत हार्श हो सकता हूँ क्योंकि लास्ट डेट पे इनकी अपडेट देने की आदत बन चुकी है, मनमर्जी कर रही है। जी हाँ, बिल्कुल आप मनमर्जी में लगे हुए हो, पूरे व्यापारी जगत को आप मेंटली हैरेस कर रहे हो। क्या अपडेट दिए इन्होंने दोस्तों कि GSTR 1 भरने से पहले आपको क्या ध्यान रखना है। अगर IFM में आपका कोई बटन सेव रिकॉर्ड में पड़ा है, कोई भी रिकॉर्ड आपका सेव में पड़ा है, आपने फाइल नहीं करी है, तो अगर सेव में पड़ा है तो प्लीज उसको रीसेट करके डिलीट करें, या तो या फिर अगर आपने सबमिट कर दिया है, उसको सबमिट कर दिया है तो उसको पहले फाइल करें, उसके बाद ही आप GSTR 1 भरे। Invoices filed in IFF in Jan and Feb need not to be entered again GSTR 1। If these are entered again portal will given an error. दूसरी बात, जनवरी और फरवरी में जो आपने फाइल कर दिया है इनवॉइस, वो दोस्तों आप वापस से फाइल नहीं कर पाओगे, आपके सामने एरर आएगी। If in submitted state, अगर आपका सबमिटेड स्टेट में है, file IFF before filing form GSTR 1। तो अगर आपका कोई इनवॉइस सेव स्टेट में है तो उसको डिलीट करिए, अगर सबमिट कर दिया है तो आप उसको IFF को फाइल करिए, और अगर IFF file हो गई है तो जैन और फेब में जो आपने बिल दिखाए हैं वो आपको मार्च में फिर से दिखाने की जरूरत नहीं है। ये अपडेट वापस से बोल रहा हूं, यहां फिर से सरकार ने मनमानी करी है और ये अपडेट देने में बहुत बहुत टाइम लगाया है। अगर हम एक दिन से लेट होते हैं तो आप हमारी धज्जियां उड़ा देते हो, इसका जवाब कौन देगा?
अब बात आती है कि जो ऑटो पॉपुलेशन होगा लायबिलिटी का टेबल थ्री में, तो फॉर्म GSTR 3B में टेबल थ्री में आपकी लायबिलिटी ऑटो पॉपुलेट होगी, will be auto populate on the basis of IFF filed. आपने जो आईएफएफ फाइल करी उसके बेसिस पे, if any for the Jan और Feb month and quarterly form GSTR 1 for the quarter. अगर आपने आईएफएफ फाइल करी है तो जनवरी और फरवरी की तो आपकी ऑटो पॉपुलेट होगी उसके बेसिस पे, और GSTR 1 जो आपने क्वार्टरली भरने जा रहे हो मार्च की उसकी होगी उसके बेसिस पे। और अगर आप आईएफएफ फाइल नहीं करी है तो GSTR 1 में आपने डेफिनेटली जनवरी फरवरी मार्च के बिल दिखाए होंगे, उसके बेसिस पे आपकी ऑटो पॉपुलेट होगी। ये बहुत जनों को डाउट था। Liability on account of inward supply attracting reverse charge in table 3.1 is auto populate from tax paid form GSTR 2B। और जो आपकी रिवर्स चार्ज की लायबिलिटी है 2B के आधार पे होगी, जो कि पहले भी होती आ रही थी नॉर्मल केस में। The system computed liability will also be made available in PDF format, PDF format में भी आपको मिल जाएगी। तो यहाँ पे क्या क्या आपके इश्यूज दूर हो रहे हैं जो पहले हो जाने चाहिए थे कि अगर मैंने जनवरी फरवरी में आईएफएफ फाइल कर दिया है तो क्या मार्च में मुझे वापस दिखाना है? जी नहीं, आपको मार्च में नहीं दिखाना है। जनवरी फरवरी में अगर आ, आ, आपने आईएफएफ फाइल नहीं किया था, केवल सबमिट स्टेट में है, तो आपको पहले आईएफएफ फाइल करनी पड़ेगी। और अगर सबमिट स्टेट में भी नहीं है, आपने कोई इनवॉइस ऐड कर रखा था तो उसको पहले आप रीसेट करके डिलीट करें, उसके बाद आप क्वार्टरली आपकी रिटर्न भरिए। अब एक डाउट ये आ रहा था कि GSTR 1 जो मैं मार्च की भर रहा हूं, जैन और फेब में आईएफएफ में दिखा दिया, क्या थ्री बी में ऑटो पॉपुलेट होगा? जी हाँ, आईएफएफ में आपने जो भी जनवरी और फरवरी में बिल दिखाए हैं वो थ्री बी में आपके ऑटो पॉपुलेट होंगे, और मार्च में जो आपने क्वार्टरली रिटर्न के थ्रू दिखाए हैं वो भी ऑटो पॉपुलेट होने वाले हैं। अब बात आती है अब बात आती है मैचिंग ऑफलाइन टूल की, इसमें क्या अपडेट है? तो मैचिंग ऑफलाइन टूल आप सबको पता है, पहले मंथली का ऑप्शन था, अब उसमें आपको क्वार्टरली का भी ऑप्शन दिख जाएगा। तो आप आपके टू बी को और थ्री बी को क्वार्टरली बेसिस पे चेक कर सकते हैं, उसको मैचिंग करवा सकते हैं। मैचिंग ऑफलाइन टूल में हम आपको एक दिन दो दिन के बाद एक ऑफलाइन एक पर्टिकुलर आपको यूटिलिटी आपको एक लाइव वीडियो बना के दिखाएंगे कि कैसे आप एग्जैक्टली परचेज रजिस्टर के साथ उसको मैच कर सकते हैं। बट GSTR 1 क्वार्टरली से रिगार्डिंग आपके जो भी डाउट थे अब शायद आपके क्लियर हो गए होंगे। ऑल दो ड्यू डेट जा चुकी है, कुछ घंटे बचे हैं इसके 3 घंटे। मैं रा-, ये रात को 9 बजे आपके सामने वीडियो बना रहा हूँ, केवल 3 घंटे बचे हैं। बहुत से लोग रिटर्न फाइल भी कर चुके होंगे या बहुत से लोग रिटर्न जो नहीं फाइल करे होंगे, जिनको डाउट था, इस वीडियो को देखने के बाद, इस अपडेट को देखने के बाद उनको भरने में आसानी होगी। लेकिन मैं उम्मीद करता हूँ आपने किसी ने किसी भी तरीके की रिटर्न गलत नहीं भरी होगी। अगर आपसे गलती हो गई होगी, अगर ये अपडेट आ जाती पहले तो शायद आपसे वो गलती नहीं होती। धन्य हो सरकार और धन्य हो हमारा जीएसटीएन जो हमेशा की आदत बना रखी है हैरेस करने की, कंप्लीट हैरेसमेंट करने की जिन्होंने आदत बना रखी है। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।